अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज हम लोगों ने class nine math exercise 4.4 question number three solve करना है। फर्स्ट पार्ट मैंने यहाँ पे नोट कर लिया जो कि if x equal to two minus under root two, और फिर हमने क्या फाइंड आउट करना है, वन बाई एक्स को फाइंड आउट करना है। सबसे पहले हम लोग क्या लिखेंगे, एक्स की वैल्यू हमें गिवन है और वन बाई एक्स मैंने फाइंड आउट करना है। सबसे पहले यहाँ पे वन बाई एक्स मैंने लिख लिया है और फिर वन बाई एक्स में आप लोगों ने क्या लिखना है, एक्स की वैल्यू जो कि आपको यहाँ पे गिवन है two minus under root three है, two minus under root three लिखूंगी। देन आपने इसका क्या लेना है, कंजुगेट लेना है, यानी two minus under root three multiply two plus under root three और इसी को डिवाइड भी करना है two plus under root three. अब उसके बाद आप लोग ब्रैकेट्स इसको आगे फर्दर मल्टीप्लाई कराएंगे, न्यूमरेटर को न्यूमरेटर से और डिनोमिनेटर को डिनोमिनेटर से। तो मेरे पास ऊपर क्या आ जाएगा, two plus under root three आ जाएगा जब वन से मल्टीप्लाई होगा, और नीचे मेरे पास क्या आ जाएगा, टू का square minus under root three का स्क्वायर। ये ये वाला फॉर्मूला है ए माइनस बी और ए प्लस बी। इसको जब हम लोग क्लोज करें तो A A A square minus B square बनता है। इसी तरह हमने इसको क्लोज करके लिख लिया। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप में आप लोगों ने क्या करना है, two plus under root three divided by four minus square under root से कैंसिल हो जाएगा, थ्री आ जाएगा और इसको माइनस करने से मेरे पास क्या आ जाएगा, वन आ जाएगा। नीचे डिनोमिनेटर में वन को इससे डिवाइड करूँगी दोबारा मेरे पास ऊपर वाली टर्म आ जाएगी जो कि two plus under root three और ये हमारा आंसर है। इट मीन्स हमारा वन बाई एक्स की वैल्यू क्या आ गई है, वन बाई एक्स की value two plus under root three आई है। अब जो नेक्स्ट पार्ट है वो मैं आप लोगों को करवाऊंगी। अब स्टूडेंट्स इसमें भी हम लोगों ने यही करना है कि एक्स की वैल्यू हमें गिवन है four minus under root seventeen और हमने क्या फाइंड आउट करना है वन बाई एक्स को। सबसे पहले हम लोग one by x equal to one by four minus under root seventeen लिखेंगे। देन हम लोग नेक्स्ट स्टेप में क्या करेंगे, one by four minus under root seventeen equal लगा के मल्टीप्लाई कंजुगेट लेकर इसको मल्टीप्लाई भी करेंगे और नीचे डिवाइड भी करेंगे। तो कंजुगेट में हमेशा अंडर रूट वाले के टर्म की साइन चेंज होता है, आप लोगों ने बात याद रखनी है। उसके बाद आप लोगों ने ऊपर वाले टर्म को मल्टीप्लाई करेंगे वन से, तो अब दोबारा वही टर्म आ जाएगी और नीचे हमारे पास ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर मैंने अभी आप लोगों को बताया कैसे किया हम लोगों ने। तो उसके बाद अब मैं आगे बताए बगैर आप लोगों को बता कर रही हूँ कि मैंने आप लोगों को पिछले क्वेश्चन में बताया पार्ट में सिक्सटीन माइनस सेवनटीन करेंगे, आप लोगों के पास क्या आएगा, माइनस माइनस तो होगा लेकिन आ, साइन किसका लगेगा, बड़ी टर्म यानी माइनस सेवनटीन का लगेगा, तो माइनस वन आ गया आंसर। अब आप लोगों ने क्या करना है, माइनस को ऊपर मल्टीप्लाई करना है four plus under root seventeen से। इस तरह भी आप लोग लिख सकते हैं, ये भी आप लोगों का आंसर हो सकता है, लेकिन आप लोग अगर, अगर और सिंप्लीफाई करना चाहते हैं तो आप लोगों के पास आंसर ऐसे भी आप लोग लिख सकते हैं, क्योंकि माइनस माइन प्लस से मल्टीप्लाई होकर माइनस आ गया, माइनस प्लस से मल्टीप्लाई होकर माइनस साइन अपोजिट आ गई और ये आप लोगों का आंसर हो गया है वन बाई एक्स आप लोगों का निकल आया है। तो स्टूडेंट्स उम्मीद करती हूँ ये पार्ट भी आपको समझ आ गया होगा। मैं आप लोग को लास्ट पार्ट करवाती हूँ, पार्ट नंबर थ्री। अब स्टूडेंट्स यहाँ पे आप लोगों को पार्ट नंबर थ्री नजर आ रहा है, x equal to under root three plus two. अब इसको मैंने क्या किया, वन बाई एक्स की फॉर्म में लिखा, उसके बाद इसी का कंजुगेट लेकर मैं मल्टीप्लाई भी करूंगी और डिवाइड भी करूंगी। कंजुगेट में साइन हमेशा अपोजिट होते हैं, मैंने आप लोगों को पहले बात बताई है। तो मल्टीप्लाई करी हूँ minus under root three minus two को वन से, तो मेरे पास दोबारा ये टर्म आ रही है और नीचे में हमारे पास क्या हो जाएगा, फर्स्ट टर्म का स्क्वायर माइनस सेकंड टर्म का स्क्वायर।
अब ये मेरे पास थ्री माइनस टू आ गया और नीचे वाले में स्क्वायर अंडर रूट से कैंसिल हो जाएगा थ्री माइनस और ये टू टू ज़ा क्या होता है स्टूडेंट्स फोर होता है। इनको जब मैं माइनस करूँगी तो मेरे पास जो आंसर आएगा वो माइनस तो हो जाएगा, लेकिन साइन हमेशा किसकी लगेगी? बाई टर्म यानी फोर की लगेगी माइनस वन। अब यही वाला प्रोसेस है तो माइनस को ऊपर लिख देंगे under root three minus two, minus को जब आप ओपन करेंगे तो माइनस अंडर रूट थ्री और प्लस टू आ जाएगी। इसको आप लोग कैसे लिख सकते हैं? Two minus under root three. इसकी जो सही फॉर्म है वो आप लोग ऐसे लिख सकते हैं। इस तरह लिखेंगे तो आप लोगों को कंफर्टेबल नहीं लग रहा क्योंकि कांस्टेंट टर्म के साथ यानी जो अंडर रूट के अलावा है उसके साथ आपके पास पॉजिटिव साइन है तो इसलिए उसको आप शुरू में शिफ्ट कर लें और जो अंडर रूट वाली टर्म है उसको लास्ट में कर लें और उसके साथ माइनस इसलिए हमने उसको लास्ट में किए और ये आप लोगों का आंसर आ जाएगा वन बाई एक्स का टू माइनस अंडर रूट थ्री। तो स्टूडेंट्स उम्मीद करती हूँ लेक्चर आप लोगों को पसंद आया होगा। तो स्टूडेंट्स उससे पहले एक और बात भी है कि आप लोगों के इस क्वेश्चन में लिखा हुआ है x plus x plus one by x, यानी इसमें एक्स के आखिर में इसमें एक्स भी ऐड करना है, यानी under root three plus two plus अब ये सेकंड टर्म कौन सी है two minus under root three, यानी वन बाई एक्स की वैल्यू पुट की है और और टू एक्स की ये वाली वैल्यू पुट की है, इसमें पुट की है। उसके बाद आप लोगों ने क्या करना है, अपोजिट साइन वाले टर्म्स को कैंसिल कर लेना है और जो सेम साइन वाले उनको आप लोगों ने सॉल्व करना है। टू में टू ऐड करूँगी मेरे पास क्या आ जाएगा फोर आ जाएगा और x plus one by x जो लास्ट स्टेप रह गया था मैं अभी क्वेश्चन मैंने अभी कंप्लीट देखा था तो मैं मैं समझी कि यहाँ पे सिर्फ आप लोगों ने one by x find out करना है, लेकिन नहीं, यहाँ पे आप लोगों ने x plus one by x को फाइंड आउट करना था, तो इसलिए मैंने आप लोगों को ये करके बता दिया यहाँ तक। तो उम्मीद करती हूँ ये लेक्चर आप लोगों को पसंद आया होगा। लेक्चर पसंद आए तो लाइक करें, दूसरों के साथ भी शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।